आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
सवाल है, टोटल surface area एक सॉलिड आयरन क्यूब का और एक सॉलिड एल्यूमिनियम क्यूबॉइड का सेम है। आयरन का क्यूब है, एल्यूमिनियम का क्यूबॉइड है, दोनों का टोटल surface area same है। लेंथ, ब्रीड्थ और हाइट जो क्यूबॉइड का है वो वन, टू और फोर के रेशियो में है। दोनों को पिघलाया जाता है एक वेसल में और हमें बताना है what is the ratio of iron and aluminium in the resultant mixture. पिघलाने के बाद जो मिक्सचर बना उसमें आयरन और एल्यूमिनियम का रेशियो क्या है। तो आयरन का क्यूब था और एल्यूमिनियम का क्यूबॉइड, तो क्यूब और क्यूबॉइड के वॉल्यूम का रेशियो हमें बताना है रिजल्टेंट मिक्सचर में। तो क्यूब के लिए जो डायमेंशन है एज यूजुअल ए होता है इसका, और क्यूबॉइड के लिए लेंथ जो होता है वो एल, ब्रीड्थ बी और height H. Total surface area दोनों का सेम है। क्यूबॉइड को दिया हुआ है वन, टू और फोर के proportion में इसके डायमेंशन है, यानी कि फिर इसके डायमेंशन जो लेंथ एल है वो तो एल ही है, जो ब्रीड्थ है वो टू एल है और जो हाइट है एच वो फोर एल है। वन, टू और फोर के proportion में है। टोटल surface area same है, इसका मतलब हुआ क्यूब का टोटल surface area ये होता है six A square equal to cuboid का टोटल surface area ये होता है two into L B B H plus H L. Two से जो है ये कैंसिल आउट हो जाएगा थ्री टाइम्स में, यानी कि three A square equal to L B, B जो है वो खुद है टू एल, तो L into two L plus B into H यानी कि two L into four L plus H into L यानी कि फोर एल इंटू एल। तो ये हुआ three A square equal to two L square plus eight L square plus four L square equal to fourteen L square, और यहां से ए स्क्वायर इक्वल टू हो जाएगा fourteen upon three L square, और यहां से ए और एल का रिलेशन आ जाएगा ए इक्वल टू फोर्टीन जो है वो रूट में चला जाएगा, या फोर्टीन बाई थ्री ये पूरा रूट में जाएगा, और इसकी जगह हम लिख रहे हैं फोर्टीन बाई थ्री पे power one by two into L square जो है वो स्क्वायर रूट होगा तो एल रह जाएगा। तो ये रिलेशन ए और एल का है। हमें क्यूब के वॉल्यूम और क्यूबॉइड के वॉल्यूम का रेशियो बताना था। तो जो क्यूब का वॉल्यूम होता है वो होता है ए क्यूब, और जो क्यूबॉइड का होता है वो होता है L into B into H.
ये है ए क्यूब, एल बी जो है वो है टू एल और एच वो है फोर एल, यानी कि ये हुआ A cube upon eight L cube equal to A cube की वैल्यू रख देते हैं, ये है फोर्टीन बाई थ्री और इस पे power one by two L और इस पूरे का क्यूब, ए का क्यूब हो गया और नीचे एट एल क्यूब। सिंप्लीफाई करते हैं तो फोर्टीन बाई थ्री पे पावर वन बाई टू है और उस पे पावर थ्री है, तो पावर पे पावर मतलब कि पावर मल्टीप्लाई हो जाएगा। ये हुआ फोर्टीन बाई थ्री और इस पे पावर थ्री बाई टू, दोनों पावर मल्टीप्लाई हो गए, वन बाई टू और थ्री, एल का क्यूब हो जाएगा, नीचे eight L cube, L cube से एल क्यूब कैंसिल आउट हो गया और जो आया वो ये आया फोर्टीन बाई थ्री पूरे पे power three by two by eight, यानी कि जो रेशियो है वो ये है फोर्टीन अपॉन थ्री इस पे पावर थ्री बाई टू और एट, ये रेशियो जो है वो आंसर है। देखते हैं कि कौन से ऑप्शन में है, तो ये फर्स्ट ऑप्शन में हमें दिखाई दे रहा है, इसलिए ऑप्शन फर्स्ट जो है वो करेक्ट है।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।